नमस्कार, मिजोरम की 40 विधानसभा सीटों पर फाइनल नतीजे सामने आ चुके हैं और मिजोरम में क्या बड़ा उलटफेर देखने को मिला है और मिजोरम को लेकर किसकी सरकार बनने जा रही है और ताजा रिजल्ट के हिसाब से यह मिजोरम में भी बड़ा उलटफेर देखने को मिला है। तो मिजोरम की 40 विधानसभा सीटों पर फाइनल रिजल्ट सामने आ चुका है और जो नतीजे हैं वो चौंकाने वाले सामने आ रहे हैं। 2018 में यहां पर मिजो नेशनल फ्रंट ने सरकार बनाई थी, 26 सीटों पर जीत हासिल की थी और भारतीय जनता पार्टी यहां गठबंधन में रही थी। लेकिन इस बार जहां बम्पर वोटिंग देखने को मिली और इसका सीधे तौर पर फायदा यहां पर बदलाव के तौर पर देखने को मिला। तो मिजोरम की 40 विधानसभा सीटों के लिए 21 सीटों पर बहुमत का आंकड़ा मिलता है और इस बार यहां पर जोरम पीपल्स मूवमेंट ने 26 सीटें जीत हासिल करके बहुमत का आंकड़ा हासिल कर लिया है और यहां भारतीय जनता पार्टी को दो सीटें मिली हैं, एक सीट यहां पर आने के पक्ष में, एक सीट कांग्रेस के लिए और 10 सीटों पर मिजो नेशनल फ्रंट ने जीत हासिल की है और भारतीय जनता पार्टी यहां गठबंधन के तौर पर आ रही है। तो भारतीय जनता पार्टी मिजोरम में भी सरकार बना रही है और ऐसे में माना जा रहा है कि कहीं ना कहीं यहां पर बड़ा उलटफेर देखने को मिला है और यहां मिजोरम में जो है बदलाव देखने को मिला है। तेलंगाना में भी सत्ता परिवर्तन देखने को मिला, यहां पर बीआरएस की सरकार थी और बीआरएस को मात्र उनतालीस सीटें और 2018 में 88 सीटें हासिल की थी, लेकिन इस बार कांग्रेस ने यहां पर 19 सीटों के मुकाबले चौसठ सीटों पर जीत हासिल की है। तो तेलंगाना में भी बदलाव देखने को मिला है, कांग्रेस यहां सरकार बनाने जा रही है। 119 सीटें आती हैं और 60 सीटों पर बहुमत का आंकड़ा मिलता है। बहुमत से ज्यादा चार सीटें कांग्रेस ने अपने दम पर हासिल की हैं और भारतीय जनता पार्टी ने भी यहां पर सात सीटों में इजाफा किया है। एक सीट थी लेकिन इस बार आठ सीटों पर जीत हासिल की है और अन्य के पक्ष में भी आठ सीटें मिली हैं। इस तरह से तेलंगाना में भी बदलाव देखने को मिला है। तो राजस्थान की 199 सीटों पर फाइनल नतीजे सामने आ चुके हैं। भारतीय जनता पार्टी ने 115 सीट, तो कांग्रेस ने उनहत्तर सीट और अन्य के पक्ष में तेरह और बीएसपी ने यहां दो सीटों पर जीत हासिल की। यानी यहां पर भी राजस्थान में भी बदलाव देखने को मिला, यहां पर भी सत्ता बदली है, यानी यहां पर अब तक जो आंकड़े हैं उसमें सत्ता परिवर्तन देखने को मिला है और राजस्थान में हर पांच साल में सत्ता परिवर्तन देखने को मिलता है, उसका भी फायदा यहां पर मिलता नजर आ रहा है। तो छत्तीसगढ़ की 90 सीटों की बात की जाए तो 46 सीटों पर बहुमत का आंकड़ा मिलता है, उस पर भी भारतीय जनता पार्टी ने यहां पर जो है कमल खिलाया है। चौवन सीटों पर जीत हासिल करके बहुमत से ज्यादा सीटें हासिल की हैं। कांग्रेस ने मात्र 35 सीटें। 2018 में यहां पर भारतीय जनता पार्टी को बड़ा झटका था, जबकि कांग्रेस ने यहां पर एक तरफा जीत हासिल की थी, लेकिन इस बार भारतीय जनता पार्टी ने वापसी की है और अन्य के पक्ष में एक सीट और यहां पर जेजेसी पार्टी को जीरो सीट रही। तो छत्तीसगढ़ में भी इस बार सीधे तौर पर परिवर्तन देखने को मिला है। अब तक चार राज्यों के नतीजे चारों राज्यों में परिवर्तन देखने को मिला है, लेकिन मध्य प्रदेश एक ऐसा राज्य है जहां पर फिर भारतीय जनता पार्टी ने कमल खिलाया और एक तरफा जीत, ऐसी जीत जो अब तक नहीं मिली थी। एक सीटें 230 विधानसभा सीटों के लिए भारतीय जनता पार्टी ने जीत हासिल की है और एक सबसे बड़ी जीत ये मानी जा रही है। और कांग्रेस छियासठ सीट और यहां पर 2018 से ज्यादा मतदान देखने को मिला था, दो से ढाई परसेंट मतदान भी देखने को मिला और इसका फायदा मिला भारतीय जनता पार्टी को लाडली बहना योजना का, जिसके दम पर भारतीय जनता पार्टी ने फिर सरकार बना ली है। चार राज्यों में जहां सत्ता परिवर्तन देखने को मिला, लेकिन मध्य प्रदेश में लाडली बहना योजना थी जिस दम पर भारतीय जनता पार्टी ने मध्य प्रदेश में एक पूर्ण बहुमत सरकार बनाई। कांग्रेस छियासठ सीटों पर सिमट गई और अन्य के पक्ष में एक सीट रही, बीएससी का खाता नहीं खुला। इस तरह से बात की जाए तो पांच राज्यों के नतीजे लोकसभा चुनाव के लिए सेमीफाइनल की तरह माने जा रहे थे, क्योंकि छत्तीसगढ़ से 11 लोकसभा सीट, मध्य प्रदेश से उनतीस और राजस्थान से 25, तेलंगाना से 17 और मिजोरम से एक लोकसभा सीट आती है। तो ऐसे में कितना असर होगा पांच राज्यों के चुनावी नतीजों में से भारतीय जनता पार्टी ने यहां पर तीन राज्य छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और राजस्थान में क्लीन स्वीप कर दिया है। तीनों ही राज्य 2018 में हारी थे, लेकिन इस बार तीनों ही राज्यों में भारतीय जनता पार्टी ने सरकार बनाई है। कांग्रेस एक राज्य में सरकार में बनी तेलंगाना में, जबकि एक राज्य अन्य के पक्ष में रहा जो कि जोरम पीपल्स मूवमेंट ने यहां पर जीता हासिल किया। इस तरह से 2024 के सेमीफाइनल में भारतीय जनता पार्टी ने बढ़त बना ली है। अब 2024 की तैयारी शुरू हो चुकी है और लोकसभा चुनाव में किसका पलड़ा भारी होगा इसको लेकर भी महत्वपूर्ण आंकड़े आपको देने वाले हैं। तो आपको क्या लगता है लोकसभा चुनाव को लेकर अपनी राय रखिए। मिलते दोस्तों और लेटेस्ट और महत्वपूर्ण विश्लेषण के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।